हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो अगर आप हिंदी में अच्छे मार्क्स लाना चाहते हैं तो सबसे पहले आपका जो खंड क और खंड ख होगा, तो खास करके इन दोनों ही सेक्शंस को आप लोग अच्छे से ज़रूर तैयारी कर ले, जिसमें आपका खंड क में अपठित एक गद्यांश रहेगा और एक काव्यांश रहेगा, उसमें से आपके टेन मार्क्स के क्वेश्चंस रहेंगे, जो कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि फोर्टी में टेन मार्क्स का आपका सिर्फ खंड क से ही रहेगा। और दूसरा जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो है आपके लिए व्याकरण का पोर्शन। तो व्याकरण का पूरा पोर्शन को मैंने कवर करके एक वीडियो बनाया हुआ है, डिस्क्रिप्शन पे मैं उसका लिंक दे दूंगा, आप उसकी वीडियो को जाकर ज़रूर देखें। सारी चीज़ों को मैंने अच्छे से समझाया हुआ है, वाक्य, वाच्य, उपवाक्य, रस, पद, सभी चीज़ों के बारे में मैंने बताया हुआ है, ठीक है। व्याकरण से आपके सिक्सटीन मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे, यानी कि टोटल ट्वेंटी सिक्स नंबर आपके यहीं पे हो जाते हैं। और फोर्टीन मार्क्स का आपका टेक्स्ट बुक से क्वेश्चन रहेगा, तो जो कि मैंने यहाँ पे अभी क्वेश्चंस को लिया हुआ है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे आपको सारे क्वेश्चंस और उसके आंसर को बताते जा रहा हूँ। टॉप टेन क्वेश्चंस को मैं यहाँ पे आप लोगों को बताऊँगा, यहाँ से क्वेश्चंस आपके मिल जाएंगे, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर वन है कि कृष्ण की संगति में रहकर भी कौन उनके प्रेम से अछूते रहे हैं। ऑप्शन आर उद्धव, बी है गोपियाँ, ऑप्शन सी है राधा, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर इसका क्या होगा? ऑप्शन ए उद्धव। आगे क्वेश्चन नंबर टू है, एक बार कस्बे से गुजरते समय हवलदार को मूर्ति में क्या अंतर दिखाई दिया? ऑप्शन दिया गया है मूर्ति पर चश्मा नहीं था, मूर्ति टूटी हुई थी, मूर्ति गंदी थी, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन ए राइट आंसर होगा कि मूर्ति पर चश्मा नहीं था, ठीक है। नेक्स्ट आगे क्वेश्चन नंबर थ्री दिया गया है कि हवलदार साहब किस बात पर दुखी हो गए। ऑप्शन है पान वाले को देखकर, ऑप्शन बी है नेताजी की मूर्ति को देखकर, ऑप्शन सी है दुनिया के स्वार्थी स्वभाव पर, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन सी होगा, दुनिया के स्वार्थी स्वभाव पर, ठीक है। चलिए आगे क्वेश्चन नंबर फोर को देखते हैं। फोर नंबर दिया गया है कि बाल गोविंद के गीतों में कैसा भाव व्यक्त होता था। ऑप्शन दिया गया है प्रभु मिलन का, देशभक्ति का, वियोग का, फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर इसका होगा ऑप्शन ए प्रभु मिलन का। आगे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव में आते हैं। फाइव नंबर दिया गया है बाल गोविंद किसके पद गाया करते थे। ऑप्शन है रहीम के, सूरदास के, कबीर के, या फिर तुलसीदास के। राइट आंसर ऑप्शन सी होगा कबीरदास के, ठीक है। नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर सिक्स है, परशुराम ने किसके प्रेम के कारण लक्ष्मण का वध नहीं किया। ऑप्शन है शिव के, राम के, पिता के, या फिर विश्वामित्र के। Right answer is option D Vishwamitra के। क्वेश्चन सेवन अब दिया गया है कि लक्ष्मण का यह कथन एक फूंक से पहाड़ उड़ाना परशुराम के किस गुण को दर्शाता है। ऑप्शन है योद्धा, कायर, साहसी, मूर्खता। राइट आंसर ऑप्शन ए होगा योद्धा।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट दिया गया है, परशुराम शिव को क्या मानते थे? ऑप्शन है पिता, ईश्वर, गुरु या फिर सेवक। राइट आंसर है option C Guru. Next question number nine दिया गया है कि लक्ष्मण ने परशुराम के किस स्वभाव पर व्यंग्य किया है? ऑप्शन है चाटुकारिता, आलसीपन, मधुर या फिर बड़बोलापन। राइट आंसर है ऑप्शन डी बड़बोलापन। नेक्स्ट एक लास्ट क्वेश्चन नंबर टेन दिया गया है, गोपियों को कृष्ण का व्यवहार कैसा प्रतीत होता है? ऑप्शन है उदार, छलपूर्ण, निष्ठुर या फिर इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर होगा ऑप्शन बी छलपूर्ण। तो यहाँ पे मैंने आपको दस क्वेश्चन दिए हैं टेक्स्ट बुक से, जिससे कि आपके एग्जामिनेशन में अच्छे मार्क्स आ सके और इनमें से क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशन में ज़रूर पूछा ही जाएगा। बाकी जो आपका सेक्शन ए और सेक्शन बी है, जिसमें आपका ग्रामर और जो आपका रीडिंग सेक्शन होता है, तो उसको आप अच्छे से ज़रूर कर ले, खास करके व्याकरण के पोर्शन को। व्याकरण का पोर्शन अगर उसका वीडियो देखना होगा, सारी चीज़ों को समझना होगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने होंगे, तो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा आपको, जाके ज़रूर देखें। Thank you.